प्राप के नसे में धूत डायल 112 का दिवान रात को साड़े ग्यारा बजे ग्रामिड के घर में गुसा शिकायत करने पर बोले पुलिस छेत्रा दिकारी गोला ने कहा जहांचू प्रांत होगी का रवाही जनपद लखिम पूर खिरी थाना मैलानी की डायल 112 वहन पर कारत पुलिस का एक दिवान देश राज बीती रात एक सिकायत के निसारण हेतू अपने सहयोगी के साथ गंगापूर गाओं पहुँचा जहां कुछ लोगों का आपसी विवाद था जिनोंने डायल 112 फोन पर सिकायत की शिकायत पर कारवाई करने से देश राज दिवान गंगापूर पहुँच गया वो भी रात के अंधेर में ग्रामिर जाग ग्रूप खुसवाहा ने दिवान पर अरोप लगाते हुए बताया रात गेरा बजे डायल 112 पुलिस की गाड़ी प्रतायनाथ दिवान देश राज मेरी घर में जबरन गुच गया उसने सराप पी रखी थी और नसे में चूर था पतनी सो रहे थे बिरोद करने पर देश राज ने वर्दी करौब दिखाते हुए कहा मुझे अधिकार है मैं किसी के घर में घुस सकता हूं जबकि उनके साथ में दो कॉंस्टेवर और थे जो बाहर ही खड़े थे घर में घुसे देश राज दिवान का घर के लोगों ने व कोबाइल पर हुई वर्ता ने बताया कि घटना की जनकारिवायर वीडियो के माध्यम से उनको भी मिली है अब जाज करने की उपरांत कारवाही की जाएगी इस समद्ध में CHC बाके गंस्टिकित सक अनिल सुल हसन अंसारी ने भी अरोग पुलिस करमी देश राज के डाक्ट कर देने के बाद मैं सर अपने घर में चला गया सोने के लिए मेरा भाई लूम भी चले ठीक है और उसके बाद इसने 112 नंबर बुला दी 112 112 नंबर आने पर मैं आपने में बैट्रूम में सो रहा था माता जी बाहर सो रही थी मतलब दूसरे रूम में ठीक है तो पहले गेट है तो मा वह आया उसने वह बतरता के साथ बोला है निगल भाया तो माता जी ने पुछा भी अक्या बात है बताओ और अभी हम बुलाते हैं तो उसने माता जी को आइस मोट साइकल खड़ी थी वाइक पर माता जी को इसे दखका मार दिया क्या नम सा शुपाई का देश तो बोलता है मैंने का इसे बहुता है मैंने कि स्था इजना नम कारे दीखा और में तो भूए करोगा आप को ट्रमार वहां हैए वह जाएगी अई gör और ज्यू बोलना हो जाएगा मैंने का क्यों경 किस बात बोला कि अब मुझे पक्रे के बाहर के दो गशिता घश्यरी रहें और जो है भी है जब चलाया तो इतने डाद ट्रिंक के वह ता इसका बढ़ वहीं गिर गया तब मैंने उससे उठकर पूछा तुरन कि क्या मेटर है तो वही बताना लगा कि तुने लाई की है तुने मारा है और लोगों को मैं तुझे पकड़ने के लिए अब तो पर बात ही नहीं हूए आप जो है तो मिली में बनाना बंद कर दिया तो उसने गाली जैना बिल्कुल बंद कर दिया